इस लेक्चर के अंदर ना हम एक छोटी सी FastAPI की ऐप बनाने वाले हैं for Titanic data sets as a data analyst. FastAPI की पूरी प्लेलिस्ट का लिंक मैंने डिस्क्रिप्शन में दिया हुआ है। लेक्चर के ऊपर जंप इन करते हैं, स्क्रीन आपके सामने हाजिर है जनाबे वाला। आज हम जो काम करने वाले हैं वो FastAPI की ऐप बनाएंगे। सिंपली मैं यहाँ पे जाता हूँ, एक नया फोल्डर क्रिएट करता हूँ ज़ीरो सेवन के नाम से, Titanic ऐप, ठीक है। सो बेसिक से बिल्कुल स्टार्ट करेंगे ताकि हमें समझ आए। यहाँ पे हम मेन डॉट पाई की फाइल बनाते हैं और इसके अंदर हम सारा कुछ लिखेंगे। यहाँ से मैं अपनी ऐप को रन कर लेता हूँ पहले के पहले ही। मुझे पता है कि एरर आ रही है because we didn't actually write anything inside, ठीक है। सो सबसे पहला काम हमने क्या करना है, मैं यहाँ से इसको कंट्रोल सी कर देता हूँ। हमें दो लाइब्रेरीज इंस्टॉल करनी है, pip install pandas and seaborn, and then we have, I think both of these are fine. तो इसी एक एनवायरनमेंट के अंदर हमने पांडास और सीबॉर्न को इंस्टॉल कर लेना है क्योंकि हमने ये दोनों काम करने हैं और इन दोनों को यूज़ करना है। यहाँ पे मैं लिखता हूँ from FastAPI import FastAPI and then from बल्कि import seaborn as S N S and import pandas as P D. ये मैंने तीन लाइब्रेरीज को इंपोर्ट कर लिया। यहाँ पे हमने क्या किया, अपनी FastAPI का इंस्टेंस जो है वो बना लिया, ठीक है। सबसे पहला काम जैसे हम स्ट्रीमलिट के अंदर करते थे, कोई भी डेटा सेट जो है हम उसे लोड करते हैं। तो यहाँ पे मैंने इसको Titanic डेटा सेट के नाम से लोड कर लिया, बल्कि इसको मैं डी एफ लिखता हूँ क्योंकि it will be easier for me. जैसे मैं इसको डी एफ लिखता हूँ, कंट्रोल एफ करता हूँ, कंट्रोल एस करता हूँ तो मेरे पास ये सेव होता जाएगा साथ साथ। अब हम क्या करते हैं, perform a simple data transformation thing. हम यहाँ पे कोई सिंपल सी डेटा ट्रांसफॉर्मेशन कहते हैं करते हैं। वो किस तरीके से करते हैं, हम यहाँ पे सर्वाइवल रेट को देखते हैं, सर्वाइवल अंडरस्कोर रेट हम देखते हैं Titanic के डेटा सेट के अंदर, और इसको हम कर देते हैं D F dot group by, और इसके अंदर हम ले आते हैं जनाब क्लास को। क्लास की बेस पे हम ग्रुप बाय कर रहे हैं जनाब सर्वाइव्ड के कॉलम को, और उनका मीन लेके इंडेक्स को रीसेट कर देंगे। तो ये हमने एक ऑब्जेक्ट क्रिएट कर लिया जिसके अंदर हमारा हमारा बेसिक एक सर्वाइवल रेट होगा। ये मैंने अभी क्या बोला था इसको कमेंट में ज़रूर लिखिएगा, हमरा बोल बैठा था तो मुझे टाइम स्टैम्प के साथ लिखिएगा, इस तरीके से पता चलेगा कि आप बिल्कुल अटेंटिवली सुन रहे हैं कि नहीं सुन रहे। Then हम यहाँ पे अपना राउट डिफाइन करेंगे। सो, पहला राउट हमारे पास है बिल्कुल जो ऐप डॉट गेट है, और इसको हम एसिंक डेफ रूट का राउट बोलेंगे या रीड रूट भी आप इसको बोल सकते हैं। आ, अब यहाँ पे हम कुछ भी लिख सकते हैं। फॉर एग्जांपल मैं यहाँ पे मैसेज जो है वो लिखता हूँ welcome to the Titanic API इसको बोल देते हैं, एंड यहाँ पे हम लिख देते हैं we are learning with codanics dot com. मैं जैसे <coughs> सॉरी फॉर दैट। मैं जैसे इसको रन करता हूँ यूवीकॉन के थ्रू, ये हमारे पास ऐप जो है वो रन करेगी। मैं यहाँ पे ऐप के ऊपर आ जाता हूँ, आप देख सकते हैं कि हमारे पास ये एक वेलकम मैसेज जो है वो आ रहा है। और अगर हम यहाँ पे स्वैगर डॉक्स अपने चेक करें तो हमारे पास एक रूट का जो बेसिक डॉक है वो आ रहा है और हमने बेसिकली एक स्ट्रिंग को यहाँ पे प्रिंट किया है, समथिंग लाइक दिस। अच्छा जी, अब हम इसको थोड़ा सा कॉम्प्लिकेटेड बनाने की कोशिश करेंगे एंड यू विल सी कि it's very easy to, uh, run these kind of apps. अब हमने क्या करना है, एक और राउट को डिफाइन करना है और हमने सर्वाइवर रेट उसका बताना है, ठीक है। और इसको हम क्या करेंगे, इसको बेसिकली हम रिटर्न करेंगे सर्वाइवर रेट टू डिक्शनरी। और क्या होगा बेसिकली, ये जो हमारे पास सर्वाइवर रेट है ये डिक्शनरी के अंदर, डिक्शनरी हमारा एक डेटा सेट होता है पांडास डेटा फ्रेम के अंदर, अ, पांडास के अंदर, उसके थ्रू हम इसको डिक्शनरी में कन्वर्ट करके रिकॉर्ड्स की बेस पे ऑर्डर कर देंगे। And then we can see कि how, how does it work, या हमारे पास किस तरीके से ये काम करती है। मैं जैसे इसको, अ, यहाँ पे सेव करता हूँ, लेट्स सी हमारे पास कोई एरर तो नहीं आ रही, और हम स्वैगर डॉक्यूमेंटेशन पे जाके देखते हैं। इसको मैं रिफ्रेश करता हूँ, यहाँ पे सर्वाइवर रेट हमारे पास आ गया एंड यू कैन सी कि हमारे पास अभी भी स्ट्रिंग है। मैं यहाँ पे slash survival underscore rate, let's see ये हमारे पास क्या चीज़ देती है, और ये हमारे पास सर्वाइवर रेट आ गया। क्लास जो पहली थी उसका सर्वाइवर रेट ये है, क्लास जो सेकंड थी उसका सर्वाइवर रेट ये है, एंड क्लास जो थर्ड थी, फर्स्ट सेकंड थर्ड क्लास के पैसेंजर्स, उनका सर्वाइवर रेट इस तरीके से हमने लिख लिया। So this is how you can actually print something out on the, uh, record. और ये आप ऑब्जेक्ट्स के थ्रू हर एक चीज़ को प्रिंट कर सकते हैं, um, from the back end to the front end. इसके बाद आप क्या कर सकते हैं, क्लास की बेस पे भी आप अपना सर्वाइवर रेट ले सकते हैं या आप डिफरेंट तरीके से भी सर्वाइवर रेट को ले सकते हैं। And then you can actually, uh, just go here and close that app, जो मैं अभी यहाँ पे कर रहा हूँ, because whenever you start a server और उसकी ऐप को ज़रूर क्लोज़ किया करें, वरना वो चलती रहेगी और अगला काम ख़राब करेगी। ये जैसे मैंने इसको रन किया, ये दोनों चीज़ें रन नहीं कर रही because we don't have anything there running on the server at 8000 port. तो इस वजह से हमने यहाँ पे इस ऐप को क्लोज़ किया। अब ये बेसिक सी ऐप ये आपको क्या बताती है कि आप किस तरीके से अपनी FastAPI के अंदर ऑब्जेक्ट्स को बना के फ्रंट एंड पे शो करवा सकते हैं and how you can create the objects based on the data analysis. आपका टास्क ये है कि आपने FastAPI को यूज़ करके प्लॉट्स बनाने हैं सर्वाइवल डेटा सेट के, जो अभी मैंने आपको ये चीज़ दी है। कोड्स जितने भी आपको GitHub की repository के अंदर मिल जाएंगे, जिसका लिंक मैं डिस्क्रिप्शन में ऑलरेडी डाल दिया हुआ है। अपना ख्याल रखें, मिलते हैं नेक्स्ट वीडियो में। यू नो दैट कि like share and subscribe the channel. क्यों? क्योंकि इससे हमें सपोर्ट मिलती है and then we create more lectures for you. See you in the next one.